विल्कम बेक दोस्तों सौगत आप सबका एक और नहीं वीडियो में दोस्तों लास्ट की जो एकसेसरीज वाली वीडियो थी उसमें मैंने बता है था कि मुझे गाड़ी में डैस्केम इस्टॉल करना है क्योंकि डैस्केम की बिना इंडिया में गाड़ी चलाना मतलब बहुत ह अपने पास सबूत के दिखाने के लिए कि बहुत कुछाने के दिखाने के नहीं थी नेंने वालेा को सब्सक्राओन निएं किγα benefit लेकिन दिक्क्त धा रहिएक उदर देखो airbag है ठीक है इस वोजे से मैं कर नहीं रहा हूँ क्योंकि सेप्टी के मामले में मैं compromise नहीं करना चाता क्योंकि सेप्टी में compromise कोनगा मतलब अचनक airbag खूल गया तो लपड़ा ही हो जाएगा उससे बड़े भाई बाहर जाते हैं किसी अच्छे टेक्निशियन से जो मतलब जीने एक्स्पिरेंस होगा उनसे वो काम कर वा लेंगे कि लपड़ा बहुत एसे वो airbag अगर खूल गया का काम करते गरते या फिर काम होने के बाद खुला ही नहीं मतलब समझ रहे हो मेरी बात को तो लपड़ा चाहिए नहीं अपनी को उससे बड़े भाई जाते बार करो लेते फिर देखना भी यह डैश केमेरा कैसा चल रहा है और आहां बता दू कि सबसे पहले बता देता हूं कि कि यह promotional वीडियो नहीं है यह मैंने ुद मेरी पैसे से मंगवा यह इसमें कुछ प्रोमोशनल वीडियो वेकरा कुछ नहीं है चुलो जाते हैं और देखते हैं दुखन पर जाके क्या सीन है तो भाई आ चुके डैस्ट कम लगवाने यह आरेन मोटर स्पुने भाई कर रहे हैं अपना काम लगा रहे हैं डैस्ट कम लगने के बाद थोड़ा टेस्ट में अगर कि आपको वीडियो में बता दूंगा क्या सीन है उसका एक्चुली ओ एर बैक की वज़े से थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था इसलिए मैंने बाहर से लगवा रहा हूँ कि वह लफड़ा चाहिए ही नहीं आपने को खुद से खुद से मैकनिक बनना का कभी कभी भारी पढ़ सकता है इसलिए जो एक्सपर्ट होते हैं उन्हें के हाथों से काम करवा लिया कीजिए तो दोस्तों लग चुका है अपनी गाड़ी में डैस्ट कैमेरा अधिका तो कहा झाल लगने नौरमली प्रकिन नोचार कर आ है की जद लगाँ यहां पर थे तैके निशाinea करा है अ कि इसका क्रेक्शिन देख लो देखो इधर से इस करटन की नीचे से लएकर फिर इसको नहीं खुला मैने ऐस एका है न पीलर के इसको नहें खुला तोकि यह रबर भीडिंग इसको खौल के इदर से निचे से फिर इद थोड़ी वाएर दिख रहे हैं इदर से निचे से लेकर फिर गलव बॉक्स के थोड़ा अंदर से लेकर फिर इसमें फिटिंग कर दिया है इसमें लगा दिया है तो अभी जो डैश कैमेरा है इसकी कॉलिटी जो दिन की और रात की मैं आपको दिखाता हूँ तो जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि इसकी दिन के और रात की कॉलिटी मुझे इस प्राइस पॉइंट के सब से तो बढ़िया लगी चैनल लगवा लेकिन इसप्राइस पॉइंट में और भीоды ऑप्षेण थे लेकिन कुईबो का मैंने बहुत सारी रिफूरिस देखे थे पहले यूटीब पे तो प्रीबोर का है रिसेर्च करेए उसके बाद मैंने यह क्यूबों का ही मंगवा लिया क्योंकि यह इस प्रोईस पॉइंट की हिसब से तो मुझे बढ़्या लगा इसलिए मैंने उसे क्यूबों को इमंग लिया मुश्टली लोगों का ये सवल होते हैं तुमने डैश कैमर लगवा लिया लेकिन डियोल चैनल लगवाना था मतलब आगे और पीछे वाला तो मैंने क्यूं नहीं लगवा है तो उसका एक और रिजन है मतलब अभी कुछ लोगों को समझ में नहीं आएगा तो देखो ये आग ये से लेकर पीछे तक तो उसके लिए मुझे ये पूरा कर्टन वेगारा उसके नीचे फिर ये निकालना पड़ता ये भी एरवाग इसमें भी एरवाग इसको भी खुलना पड़ता उससे बड़े मैंने ये सोचा है कि ऐसा जो सिंगल चैनल का जो मैंने आगे लगा है ये इदर तक ही मतलब ये देखो 12 का पोट इदर इसमें से इदर तक कनेक्शन आरम से हो जाएगा उसका कोई इतना सेन नहीं होगा इदर से कर्टन की नीचे से अगर आगे से मतलब सिंगल कनेक्शन करता में तो उसके लिए भाई ये पूरा खोलना पड़ जाता और कर्टन का क इसा है थोड़ा सा खीचा वेगरा तो निशान आ जाते हैं वो निशान चाहिए नहीं फिर वापिस बहुत गंदा लगता है उससे बढ़िया थोड़ा खर्चा कर लो खर्चा भी क्या मतलब डियोल चैनल मुझे क्यूबों का कुछ तो 7000 में मिल रहा था सिंगल सिंगल चै यहाम की दोनों अलग अलग है तो मिलिए सेपरेट घ्चा फटर मंगें इससकतर जालने के बाद उसका सपोर्ट मीने नि satur derky डालने के बाद उसको सपोर्ट ही निकर रहा था इस वो जैसे मैंने उसे रिटन तो कर दिया और इसमें अभी 16GB का 16GB का मतलब एक मेंपरी काट डाला है वो शायद आट-दस साल पुरा ना था जब हम की पेड़ फोन यूज करते थे ना तो अपके जमाने का माइको रिटी काट इसमें चल गया लेकिन आज के जमाने का जो सैमसंग का मैंने मंगवाए था इनकी जो मतलब एमेजन पे जो मैंने प्रोड़क मंगवाए था यह प्रोड़क आने के बाद दुसरे किसी कंपणी का बढ़े वाले 128 यह फिर 512 GB का मंगवा लूँगा क्योंकि उसका भी एक सीन है भाई अपन जो मेमरी काट लोग बोलते हैं एक बार डैश केमरे लगवालो फिर उसके बाद खर्चा नहीं है डैश केमरे का लेकिन उसका भी सीन है मैं आ इस वज़े से मोश्टली एसडी काट जल्दी खराब हो जाते हैं मोश्टली होई जाते हैं जल्दी ज्यादा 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 एक साल तक चलेगा उसके अदो भी खराब हो जागा तो वही सोश्राव 512 GB का मंगवा लेता हूँ वह बढ़िया होगा और यह बात मुझे पता नहीं थी जब मैंने थोड़ी रिसर्च कर रहा था तब मुझे पता चला कि भाई ऐसा भी सिस्टम होता है इसका कि माइक्रो एश्डी काड़ का भी खर्चा आपको ही करना पड़ेगा इस वज़े से देख लेते हैं अगर हो सकते तो 1212 GB का मंगा लूँगा या फिर 128 GB का मतलब ठीक है कितना 1080p मतलब 1080p पे और रेकॉर्ड करते है कॉलिटी एश्डी ऐसे 4K 2K वेगर नहीं है इसकी कॉलिटी नॉर्मल कॉलिटी है तो इतना ज्यादा स्टोर स्पेस नहीं यूज करेगा हो और वैसे भी ये डैश केमरा तब चलता है जब गाड़ी चलती है तो वाई 64 GB का माइक्रो एश्डी कार्ड फूल होने में 10 गंटे चाहिए जब फूल होगा जब मतलब उसकी मिम्री फूल होगी उसके आग मैं उसे निकाल के फॉर्मेट कर दूंगा पूरा मतलब अगर मुझे उसका फूटेज चाहिए नहीं होगा तो मैं उसे फॉर्मेट कर दूंगा पूरा कॉम्पूटर में लगा कि तो उससे पूरा स्पेस ख बाखी कंपनी के लेकिन इसके रिव्यूज मुझे उनसे बहतर लगें इसलिए मैंने क्यूबो का ही मंगवा लिया है अभी देखते इसको एक हद भाईने यूज करूंगा मैं फिर पीछे वाला डैश के मेरे जो मतलब मैंने आपको बोला कि पीछे भी मुझे लगवाना है उ अगले वीडियो के साथ आप इस तब तक के लिए बाई